Hello guys, welcome to JK study circle. जैसा कि आप जानते हैं, हमारे इकोनॉमिक्स की लेक्चर सीरीज़ चल रही है और आज हमारा टॉपिक है national income of india. सबसे पहले देखते हैं national income of india होती क्या है। National income is the net value of all final goods and services produced by the nationals during a financial year. National income का मतलब यह है वो नेट वैल्यू फाइनल गुड्स और सर्विसेज की जो प्रोड्यूस किए हैं हमारे नेशनल्स ने ड्यूरिंग अ फाइनेंशियल ईयर, उसने हम कहते हैं national income का वो पार्ट है। It's the flow concept, ये फ्लो कंसेप्ट है। In India financial year is from first April to thirty first March. India में फाइनेंशियल ईयर कब से कब होता है? इंडिया में फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च के बीच में। ये जो पीरियड होता है इसको हम कहते हैं financial year. The national income is calculated annually. जो national income है वो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कब कैलकुलेट करती है? वो एनुअली उसको वो करती है, कैलकुलेट करती है, जो हमें, जिसको हम कहते हैं फाइनेंशियल ईयर। ठीक है, अब देखते हैं आगे। According to national income committee 1949, 1949 में एक कमेटी सेट की गई थी, national income committee, उसका नाम था national income estimate measure the value of commodity and services turn over during a given period counted without duplication. इसका क्या मतलब है? हम उन्हीं सर्विसेज को या प्रोडक्ट्स को हम काउंट करते हैं जिनका डुप्लीकेशन नहीं होता। जैसे फॉर एग्जांपल आपने मार्केट से कार ली, आपने फर्स्ट हैंड कार ली, अब देखो आपने वो सर्विसेज वहाँ पे यूज़ की, हम उसको काउंट करेंगे। अगर आपने वही कार आगे सेकंड हैंड किसी को बेच दी, वो उस पर जो आप जो हमें बेनिफिट हुआ वो हम काउंट नहीं करते, उस इसी को लिखा हुआ है हमने विदाउट डुप्लीकेशन, मतलब डुप्लीकेशन नहीं होना चाहिए। अब इसका फार्मूला क्या है national income का, वो देखते हैं। National income is equal to C plus G plus I plus X minus M plus R minus P minus depreciation minus indirect taxes plus subsidies. अब सी का क्या है? टोटल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, और आई टोटल इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, और जो हमारा एक ये है जी, इसका मतलब है टोटल गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, और एक्स का हो गया हमारा एक्सपोर्ट, और एम का हो गया हमारा इंपोर्ट, हमने कितना इंपोर्ट किया। अब इसका क्या मतलब है, हमारे टोटल कंजप्शन कितना हुआ पूरे पीरियड में, ठीक है। उसके बाद हमारा उसमें से हमने ऐड करना है टोटल इन्वेस्टमेंट हमने की कितनी की उस पीरियड में, और हमारा जो टोटल गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर हुआ जी वो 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 कितना हुआ, ठीक है। उसके बाद एक्सपोर्ट हमने कितना किया और हमने इंपोर्ट कितना किया, और आर माइनस का पी का मतलब है net faction income from abroad, जो हमारी अब्रॉड से इनकम आती है उसको उसको हमने प्लस करना है, जो हमारे नेशनलिस्ट वहाँ पे जो इनकम जनरेट करते हैं उसको हमने ऐड करना है। ये हमारा फार्मूला है national income का, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं।
When national income is measured at current price year price it is called national income at current year price. जब हम मेजर करते हैं national income को करंट ईयर के प्राइस पे, तब हम उस इनकम को कहते हैं, national income को कहते हैं करंट ईयर प्राइस इनकम उसको हम कहते हैं। और जब हम national income को मेजर करते हैं बेस ईयर में प्राइस में, अब हम उसको कहते हैं national income at constant price. ठीक है, एक हमारे पास दो इनकम होती हैं, एक होती है एट करंट ईयर प्राइस और एक होती है कांस्टेंट प्राइस। और करंट ईयर प्राइस में जैसे फॉर एग्जांपल हमारा ये ईयर चल रहा है ट्वेंटी, ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू, ठीक है। अब हम, अब हमने कौन सा प्राइस देखना है, जो हमारा पिछला हो गया ट्वेंटी और ट्वेंटी वन का प्राइस देखेंगे, वो हमारा हो गया करंट ईयर प्राइस, क्योंकि हमारे पास अभी तक वही प्राइस अवेलेबल है। और हम एक बेस ईयर प्राइस होता है जो कि हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सेट कर देती है कोई बेस ईयर। अभी हमारा चल रहा है 2011-12, हम बेस ईयर मान के चल रहे हैं, ठीक है। जब हम 2011-12 के बेस ईयर को देखेंगे कि तब हमारे प्राइस कितने थे और आज कितने हैं, तब हम उसको क्या कहेंगे, कांस्टेंट प्राइस, ठीक है, national income at constant price, ठीक है। तो जो अगर हम जो प्रीवियस ईयर जो हमारा जो करंट प्राइस है हमारे पास वो देख के चलेंगे तो तब हम उसको कहेंगे national income at current year price, ठीक है। Next, when NNP is calculated at factor cost is called national income. जब हम नेट नेशनल प्रोडक्ट को, एनएनपी क्या होता है, नेट नेशनल प्रोडक्ट, हम इसको कैलकुलेट करेंगे फैक्टर कॉस्ट पे, तब हम उसको कहेंगे national income. This measure is calculated by deducting indirect taxes and adding subsidies, ठीक है। एनएनपी में हम क्या करते हैं, एनएनपी में हम करते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस को हम, वो, वो करते हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस को हम उसमें से माइनस कर देते हैं और सब्सिडीज़ को ऐड करते हैं। ये हम अब मैं आपको आगे दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखो NNP at factor cost, NNP at market price minus indirect taxes plus subsidies, ठीक है। और, और उसके बाद क्या होता है, उसके बाद देखो हम उसमें ऐड करते हैं, जब गवर्नमेंट का सरप्लस हम उसमें ऐड कर देंगे तो तब हमारे पास वो आ जाएगा national income, ठीक है। अब देखो एनएनपी फैक्टर कॉस्ट को जब, अ, एनएनपी हमारे पास फैक्टर कॉस्ट हम कैसे निकालते हैं, एनएनपी फैक्टर कॉस्ट हमारे ऐसे निकालते हैं, पहले एनएनपी जो मार्केट प्राइस होता है उसमें से हम इनडायरेक्ट टैक्सेस जो होते हैं वो माइनस करते हैं और उसमें सब्सिडीज ऐड करते हैं, और जितना भी गवर्नमेंट का सरप्लस है वो ऐड करेंगे तो वो हमारा बराबर आ जाएगा national income के, ठीक है। National income कैसे होती है, national income होती है NNP net national product plus subsidies minus indirect taxes, जो हमने ये पीछे पढ़ा, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हुआ सीएसओ, जो हमारे पास होती है central statistical organisation release new series of national accounts with base year 11-12। जैसे मैंने आपको बताया कि 11-12 हम बेस ईयर मान के चलते हैं, सीएसओ ने रिलीज किया new series of national accounts, और, ठीक है, तो instead of base year, base year जो बेस ईयर जो टू पहले two thousand five four five था, बट अब हम लेते हैं अलेवन ट्वेल्व को, ठीक है। ये रिवीजन होती रहती है एवरी फाइव ईयर के बाद में, ठीक है। इंडियन सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन जो बनी थी 1949 में, उसको रीनेम करके रीनेम किया गया, उसका नाम रखा गया central statistical office has been formulated national income. और यही हमारा ऑफिस जो होता है ये फार्मूलेट करता है हमारी National income को, कौन सा, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। और उसके बाद आ गया हमारा national income is measurement of production power of economic system in a given period. National income क्या मेजर मेजरमेंट करती है, मेजरमेंट करती है प्रोडक्शन की पावर को, जो हमारे इकोनॉमिक सिस्टम में उस टाइम पीरियड में जो कि, कितनी हमारे पास प्रोडक्शन की पावर है, उससे हमें हमारी National income पता चलती है। और नेशनल वेल्थ क्या होता है, national wealth is the measurement at present asset available at given time. National wealth का मतलब है हमारे पास कितने असेट्स हैं एट अ पर्टिकुलर टाइम में, उसको हम कहते हैं नेशनल वेल्थ। अब उसको क्या कहते हैं, आगे नेक्स्ट हमारा है method of measuring national income. National income को हम कैसे मेजर करते हैं, इसके पास हमारे हैं तीन मेथड होते हैं। सबसे पहला आ गया हमारे पास प्रोडक्ट मेथड। इसमें क्या होता है, in this method net value of good and service produce in a country during the year is obtain. इसमें क्या करते हैं, जितने भी हमने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किए होते हैं कंट्री में, ठीक है, उसकी नेट वैल्यू कितनी है, उससे हम ये मेजर कर सकते हैं हमारी कितनी National income है। उसको हम कहते हैं टोटल फाइनल, उस प्रोडक्ट जो हमारा प्रोडक्ट बना होता है within a year, goods and services जो हमने प्रोड्यूस की होती हैं अपनी कंट्री में, उसको हम कहते हैं total final product. This represent gross domestic product, ये रिप्रेजेंट करता है जीडीपी को, ठीक है। Net income earned in foreign boundaries by national is added and depreciation is subtracted from the GDP. Product method में क्या होता है, जीडीपी में क्या होता है, जीडीपी में जीएनपी ऐड करते हैं और उसमें माइनस करते हैं डेप्रिसिएशन। अब ये मैं समझाता हूँ, जीडीपी तो आपको पता चल गया, final goods and services produce in a country within a financial year, ये हो गया हमारा जीडीपी। और जीएनपी क्या हो गया, उसी फाइनेंशियल ईयर में जो हमारे फॉरेनर, जो मतलब इंडियन नेशनल्स जो फॉरेन में जाके अपनी इनकम जनरेट कर रहे हैं, वो, वो हम इसमें ऐड करेंगे और उसमें से डेप्रिसिएशन जो हमारा मतलब डेप्रिसिएशन वियर एंड टीयर होता है किसी चीज़ का, वो हम माइनस करेंगे। तो ये होता है हमारा प्रोडक्ट मेथड। अब नेक्स्ट हमारा आ गया इनकम मेथड। इनकम मेथड में क्या होता है जी, in this method total of net income earned by working people, जो भी हमारे वर्किंग पीपल होते हैं उनकी टोटल नेट इनकम हम उनको ऐड करते हैं, वो हमारी होती है। इन, इससे हम अपनी National income को इन, वो इस मेथड से हम मेजर कर सकते हैं। वही लिखा हुआ है, in different sectors commercial enterprises obtain income, both categories of people paying taxes and not paying taxes and added to obtain National income for adopting this method. Sometime a group of people from various income group is selected and on the basis of income national income of country is estimated in a broad sense by national uh, income method. National income is obtained by adding receipt as a total rent, total wages, total interest and total profit. इसका कहने का मतलब क्या है? इसके कहने का मतलब है हमारे जैसे डिफरेंट पीपल्स है जो वेरियस कमर्शियल इंटरप्राइजेस में काम करते हैं, ठीक है, जो फॉर एग्जांपल जो कुछ लोग टैक्स देते हैं, कुछ लोग टैक्स नहीं भी देते, उन सब मतलब पर्टिकुलर पीपल को मतलब वहाँ से एक सैंपल साइज़ उठाना और उनकी उसको उससे हम अपने मतलब उनकी इनकम्स को जितना भी वो रेंट देते हैं या तो उनकी वेजेस हैं, इंटरेस्ट मिलता है उनको, टोटल प्रॉफिट कितना होता है, उसको सबको ऐड करेंगे, वहाँ से हमारे पास आ जाएगी नेशनल इनकम। यही लिखा हुआ है national income equal to total rent, total wages, total interest and total profit. इनको ऐड करके हम आ गया ये, इससे हम अपनी इनकम निकाल सकते हैं। अब ये दो मेथड हम जनरली यूज़ करते हैं और थर्ड हमारा आता है कंजम्पशन मेथड, इसको हम यूज़ नहीं करते, ये यूज़ नहीं होता। It is also called expenditure method, इसको एक्सपेंडिचर भी मेथड भी कहते हैं। Income is either spent on consumption और सेव्ड, या इस हम यहाँ से हिसाब लगा लेते हैं, या तो देखो इनकम होगी तो हम उसको खर्च करेंगे या उसको सेव करेंगे, ठीक है, इससे हम अपनी नेशनल इनकम निकाल सकते हैं। Hence national income is addition of total consumption and total saving, मतलब जितना भी हम कंजप्शन करते हैं और जितनी हम सेविंग करते हैं इनको ऐड करके हम अपनी इनकम निकाल सकते हैं। For using this method we need data related to income and saving of the consumer. इसके लिए हमें डाटा चाहिए होगा उन लोगों का जिनके मतलब इनकम होती है, इनकम है जिनकी कितनी इनकम है और कितनी वो सेविंग करते हैं, ठीक है। अब एस्टीमेट ऑफ नेशनल इनकम हमारा next topic. In nineteen eighteen sixty eight the first attempt was made by Dadabhai Naoroji, ठीक है। इन एटीन सिक्सटी एट में दादा भाई नौरोजी से जब जिनको हम कहते थे grand old man of India, वो उन्होंने सबसे पहले अपनी बुक लिखी poverty and un British rule in India. उन उनने एस्टीमेट लगाया कि पर कैपिटा एनुअल इनकम कितनी है हमारी, ट्वेंटी रुपीज़ है। और फिर फर्स्ट साइंटिफिक अटैम्प्ट जिसने किया था वो कौन से, हमारे professor V K R V Rao, इनने nineteen thirty one thirty two में किया था। जिन इन जिनमें इनने क्या किया था, इनने इंडियन इकोनॉमी को डिवाइड किया था थर्टीन सेक्टर में और इन्होंने बताया था कि हमारी पर कैपिटा इनकम कितनी है, रुपीज़ सेवेंटी सिक्स। और उसके बाद 1949 में एक अटैम्प्ट और किया गया जो थे हमारे नेशनल इनकम कमेटी सेटअप की गई, चेयरमैनशिप किसके अंडर की गई, पीसी महालनोबिस इनके अंडर की गई ये। और उसके अदर मेंबर कौन से थे, वी के आर वी राव थे और प्रोफेसर डॉक्टर गाडगिल थे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपॉइंट किया national income committee under the chairmanship of PC Mahalanobis. The committee give its report in 1951 and final report new series in 1954। इन्होंने क्या किया, फर्स्ट रिपोर्ट सबमिट कराई 1951 में और फाइनल रिपोर्ट जो थी न्यू सीरीज़ की वो उनने करवाई 1954 में। इसके बाद हमारा आता है नेशनल इनकम एग्रीगेट्स कौन कौन से हैं इसके हैं। सबसे पहले आ गया GDP, it is the total money value of all final and goods and services produce within a geographical boundaries of a country during a period of time. जितनी भी हमारे गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस की गई within geographical boundaries of a country at a given period of time, उसको हम कहते हैं जीडीपी। जीडीपी का फार्मूला है C plus G plus I. C means हो गया consumption expenditure, government expenditure G, और आई मीन्स हो गया इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। इन सबको ऐड करेंगे तब हमारा निकलेगा जीडीपी। अब जीडीपी एट मार्केट प्राइस इसको कहते हैं, it is the refer total value of all goods and services at market price. जो हमें मार्केट प्राइस में कितनी वैल्यू है उस गुड्स एंड सर्विसेज की जो हमने प्रोड्यूस की है during a year within a geographical boundary of country, उसको हम कहते हैं GDP at market price. Market price refer to actual transacted price and it includes indirect taxes such as VAT, services tax, custom duty etcetera, but exclude government subsidies. इसका भी यही मतलब है, जब जीडीपी मार्केट प्राइस का क्या मतलब है, जीडीपी मार्केट प्राइस में क्या होता है, इसमें से माइनस होते हैं इंड वो प्लस होते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस, ठीक है, और माइनस होती है क्या सब्सिडीज। वही देखो जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट। अब देखो GDP can be calculated at factor cost, इनको इसको हम कैलकुलेटर भी कर सकते हैं फैक्टर कॉस्ट में। This measure accurately reveals income paid to the factor of production. हम मतलब कितना अपनी इनकम पेड करते हैं factor of production, land, labour, capital और इंटरप्रेन्योरशिप पे। The factor cost means total cost of all factor of production. Factor of production आपको पता है लैंड, लेबर, एंटरप्रेन्योर और कैपिटल, ठीक है। Use to producing a goods and services, हम कितना उनका यूज़ करते हैं अपने फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का एक सर्विस, गुड्स या सर्विस को प्रोड्यूस करने में। It include government grants and subsidies but exclude indirect taxes, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें सब्सिडी को जैसे मैंने आपको बताया फैक्टर कॉस्ट निकालने के लिए जीडीपी मार्केट प्राइस में से क्या करते हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस को हम माइनस करते हैं और इसको जो होती हैं गवर्नमेंट ग्रांट्स या सब्सिडीज़ को हम ऐड करते हैं। अब calculation of GDP. GDP in a country is usually calculated by National Statistical Agency. GDP जो कंट्री की है उसको हम कौन मेजर करता है, उसको मेजर करते हैं National Statistical Agency, which compiles information from a large number of sources. ये ये मतलब अब इंफॉर्मेशन कैसे लेते हैं आप, मतलब जैसे कोई भी आरबीआई जैसे मैगजीन निकालती है वहाँ से डाटा कलेक्ट कर लिया, कितनी एजेंसीज होती हैं गवर्नमेंट की वहाँ से ये डाटा लेकर कलेक्ट करके ये अपनी एक रिपोर्ट तैयार करते हैं, उसमें हम बताते हैं कि हमारी कंट्री की कितनी जीडीपी रहने वाली है इस ईयर में। In case of India it is a statistical central statistics office CSO.
India के केस में कौन करता है? C S O, which estimate GDP. However, most of countries follow establish international standard for calculating GDP of a country. Most of country ने मतलब एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को अडॉप्ट कर लिया अपनी कंट्री की जीडीपी मेजर करने को। अब जीडीपी भी होती है दो किस्म की, एक होती है नोबल नॉमिनल जीडीपी और रियल जीडीपी। आपको पता है नॉमिनल जीडीपी एस्टिमेट हम करते हैं करंट प्राइस पे, जो हमारा मतलब इस पीरियड का प्राइस है उसको में मेजर जो हम करते हैं वो होती है nominal GDP. Therefore nominal GDP which include all changes in the market price, ठीक है, that have occur during current year due to inflation और डिफ्लेशन। जैसे अब देखो हमारी अभी जैसे कोरोना का पीरियड चल रहा है, इसमें हमारी महँगाई बढ़ रही है। देखो अब हमारे गाड़ी के फेयर्स जो थे, जो अभी सौ रुपया ले रहे थे वो अब दो सौ या तीन सौ ले रहे हैं। देखो इसमें हमारा करंट प्राइस में प्राइस बढ़ रहे हैं और कम हो रहे हैं। अगर आगे जैसे सिचुएशन थोड़ी कंट्रोल में हो जाएगी और प्राइसेस हमारे कम होना शुरू हो जाएँगे। अब ये इस इसके इस जीडीपी को हम कैसे मेजर करेंगे, इसको हम कहेंगे नॉमिनल जीडीपी, ठीक है। अब रियल जीडीपी क्या होता है? रियल जीडीपी हमें बेस ईयर ले लेते हैं, जैसे हमारा इलेवन ट्वेल्व बेस ईयर है, हम देखें कि आज का हमारा जो प्राइस है तब के प्राइस से हमारा कितना बड़ा है, अगर बड़ा है तो कितना बड़ा है, अगर कम हुआ है तो कितना कम हुआ है, उसको हम कहेंगे real GDP. Real GDP is a better measurement of GDP since it reflect increase in the quantity of goods and services by adjusting for any increase in prices. Real GDP is generally measured by using a base year price of goods and services, उसको हम कहते हैं कांस्टेंट प्राइस, ठीक है। अब जीएनपी क्या होता है? जीएनपी होता है हमारा gross national product. GNP refer to money value of total output production of final goods and service produced by national resident of a country during period of time generally in a year. इस जीएनपी का मतलब होता है हम तो मतलब money value total output of production, हमने कितना प्रोडक्शन प्रोड्यूस किया गुड्स एंड सर्विसेज का, जो नेशनल रेजिडेंट है हमारे कंट्री के उन्होंने, ठीक है, फॉरेन में अगर वो रहते हैं तो उनने कितना प्रोड्यूस मतलब इनकम जनरेट की, उसको हम कहते हैं जीएनपी, ठीक है। ये हमें बताता है क्वालिटी प्लस क्वांटिटी दोनों के बारे में। जीएनपी का फार्मूला होता है GDP X minus M R minus P. X minus X हो गया हमारा एक्सपोर्ट, एम हो गया हमारा import, export minus import, R minus P हो गया net factor income from abroad, कितनी हमारी वहाँ से आ रही है। इसमें आपको पता है जैसे जीएनपी मैंने आपको बताया था जीडीपी प्लस जीएनपी, ठीक है। जीएनपी में क्या होता है, कितना एक्सपोर्ट जो हमारे मतलब इसमें फॉरेनर भी आ जाते हैं, फॉरेनर भी इंक्लूड हो जाते हैं, उसको हम कहते हैं जीएनपी, ठीक है। Net national product एनएनपी क्या होता है? एनएनपी क्या होता है? एनएनपी होता है it is obtained by subtracting depreciation value that is capital stock consumption from GNP. NNP होता है नेट नेशनल प्रोडक्ट, इसमें क्या होता है जीएनपी में से हम डेप्रिसिएशन माइनस करते हैं, ठीक है। नेशनल इनकम कैसे मेजर करते हैं? NNP minus indirect taxes plus subsidies, ठीक है। ये हमें बताता है क्वालिटी, क्वांटिटी और डेप्रिसिएशन के बारे में। और पर्सनल इनकम क्या होता है? It is that income which is actually obtained by individual और नेशनल। ये हमारी एक्चुअल इनकम होती है जो इंडिविजुअल और नेशनल जो हमारी कमाते हैं। ये पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम क्या होती है? पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम होती है when personal direct taxes are subtracted from personal income. मतलब जैसे ही आपके पास इनकम आई उसमें से आपने टैक्सेस सारे चुका दिए, जो बचेगी इनकम वो आपकी जो होगी वो होगी पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम, मतलब personal income minus direct taxes. Direct taxes कौन से हो गए? जैसा आपका इनकम टैक्स हो गया। और इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या हो गए? जो डायरेक्टली आप पे नहीं लग रहे बट ऑटोमेटिकली आप दे रहे हो। फॉर एग्जांपल आप कोई भी प्रोडक्ट लाते हो या आप जिस फ़ोन से अभी ये वीडियो देख रहे हो या लैपटॉप यूज़ कर रहे हो, ये आपने जब ख़रीदा होगा तब आपने गवर्नमेंट को टैक्स पे किया होगा in the form of GST. पहले तो वैट, सेल्स टैक्स वगैरह होते थे, बट उनको हटा के एक अलग मतलब एक ही टैक्स अब कर दिया गया है जिसको हम कहते हैं जीएसटी। ये होता है डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स। ये डायरेक्टली आप पे नहीं लगाया जाता, इनडायरेक्टली आप पे थोपा जाता है थ्रू रिटेलर्स। अब नेक्स्ट हमारा आ गया C S O and N S S O. C S O होता है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, ये सेटअप की गई थी 1950 में, ये पब्लिश करती थी national income data. N S S O ये होता है नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, ये भी 1950 में सेटअप हुआ था, ये कंडक्ट करता था लार्ज स्केल सैंपल सर्वे। ये जो हमें ज़रूरत थी, जिसकी मतलब जिसकी डाटा हमें ज़रूरत पड़ता था कंट्री के एस्टिमेट करने, नेशनल इनकम को एस्टिमेट करने या अदर एग्रीगेट्स को एस्टिमेट करने में। और मई 2019 में ministry of statistics and programme implementation ने इन दोनों को मर्ज कर दिया, सी एस ओ और एन एस एस ओ को, और एक सिंगल बॉडी बनाई जिसका नाम रखा नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। अब यही हमारा नेशनल इनकम को देखता है। और अब ये जो सिंपल फार्मूले हैं ये भी आप याद रखेंगे। जीडीपी डेफलेटर क्या होता है? नॉमिनल जीडीपी अपॉन रियल जीडीपी को जब मल्टीप्लाई हम 100 से करते हैं तब हमारा जीडीपी डिफ्लेटर निकलता है। और ग्रॉस वैल्यू एडिशन जीवीए, ठीक है, इसका फार्मूला होता है GDP plus subsidies minus taxes.
ओके, ये था हमारा आज का topic national income of india. मैं आई होप कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको यह लेक्चर अच्छा लगा तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड भी को भी हेल्प हो सके और हमें भी मोटिवेशन मिल सके। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट तो ज़रूर ही करें। Thank you very much. अब मिलेंगे आगे नेक्स्ट किसी अच्छे लेक्चर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।